हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे globalized economy एंड इसके कॉन्सिक्वेंसेस के। सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि what is globalized economy. तो इसको हम इस तरीके से समझेंगे कि globalized economy एक ऐसी टर्म है जिसका मुराद ये है कि पूरी दुनिया की जो economy है वो आपस में कनेक्टेड है, इंटरकनेक्टेड है। यानी कि अगर एक्शन हो रहा है america के अंदर तो उसका डायरेक्ट रिजल्ट बन सकता है इंडिया, उसका डायरेक्ट रिजल्ट बन सकता है पाकिस्तान, या फिर कोई भी फार अवे कंट्री उसका रिजल्ट बन सकता है। क्योंकि पूरी दुनिया ख़ास तौर पर जब से international trade organisation, world trade organisation बनी है डब्ल्यूटीओ, उसके बाद बहुत ज़्यादा इंटरकनेक्टेड है। सिर्फ डब्ल्यूटीओ के बनने के बाद ही नहीं, उससे पहले भी पूरी दुनिया globalization जैसे जैसे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था, जैसे जैसे ट्रेड आसान हो रही थी, पूरी दुनिया इंटरकनेक्टेड थी। तो globalization की पीक या ग्लोबल economy की पीक दो बार देखी गई थी, एक बार 1913 में, एक बार उन्नीस सौ उनानवे में। और अगर एनालॉजी लगाई जाए तो ये पता चलेगा कि 1913 भी और 1989 भी दोनों पीस टाइम्स थे। 1913 प्री world war ईरा था और 1989 वाज that time जब यूएसएसआर या सोवियत रूस डिसइंटीग्रेट हो रहा था। तो अब मतलब सवाल एक ये उठता है कि अगर globalized economy को इतनी अच्छी चीज़ है कि पूरी दुनिया में ये चल रही है, तो इसके कंसिक्वेंसेस भी कुछ हो सकते हैं। इसके कंसिक्वेंसेस कुछ नहीं, इसके कंसिक्वेंसेस इतने सीरियस और हार्मफुल हैं कि वो आउट शेडो कर लेते हैं इसके प्रोज को। मैं आपको तीन इंस्टेंसेस या एग्जांपल्स ऐसी दूंगा, तीन दुनिया के ग्रेट इंसिडेंट्स ऐसे बताऊंगा जो ये प्रूव करते हैं कि globalized economy बहुत बहुत ज़्यादा वीक है और उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस इमीडिएटली रिक्वायर्ड हैं। सबसे पहली एग्जांपल मैं आपको दूंगा the great depression की। 1929 वॉल स्ट्रीट crisis, ये ऐसा depression था जो तकरीबन चार या पाँच सालों के लिए जारी रहा था। तो हुआ ये था कि world war वन के बाद पूरी दुनिया की, खासतौर पर जो यूरोप था, उसकी economy बहुत ही बुरे हालात के अंदर थी। और जो अलाइड पावर्स थे वो जंग तो जीत गए थे, लेकिन एट what cost. वो जीत गए थे लेकिन उनकी इकोनॉमीज तबाह हो चुकी थी। सिर्फ एक मुल्क था जिसकी economy बेहतर थी या अच्छी शेप में थी, वो थी america. और उसकी रीज़न ये थी कि उसने world war वन बहुत ही लेट ज्वाइन की थी। जब world war वन ख़त्म हुई, ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स के अंदर जर्मनी को सज़ा दी गई कि उन्होंने रेपरेशंस पे करनी है तमाम उन ममालिक को, यानी कि अलाइड पावर्स को, जिस पर उन्होंने नुकसान या हार्म कॉज किया। तो अब जर्मन उस वक्त तक उनकी economy भी ख़राब थी। उन्होंने america से रिक्वेस्ट की या america ने उन्हें ऑफर की कि we will give you loans जो आप रीपे करेंगे यूरोपियंस को, और वही लोन यूरोपियन रीपे करेंगे america को, क्योंकि जंग के आखिरी दिनों के अंदर it was America, it was the USA जिसने हेल्प किया था इन यूरोपियन स्टेट्स को ताकि वो जंग जारी रख सकें। तो इसके चलते ये एक विशियस साइकिल बन गया जिससे लोन्स या पेमेंट्स america से जाती थी जर्मनी, जर्मनी से जाती थी यूरोप, यूरोप से दोबारा विद इंटरेस्ट घूम फिर कर america के पास वापसी आती थी। इसके चलते हुए एक जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग था america में वो बहुत अपलिफ्ट हो गया, बहुत ही बेहतर हो गया। लोग एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे, गवर्नमेंट के पास पैसे थे, एम्प्लॉयमेंट अच्छी थी, इन्वेंशंस हो रही थी। अब लोग जो हैं देखें, ज़ाहिर बात है, मेरे पास अगर एक लैपटॉप है तो मैं दूसरा क्यों लूँगा, मेरे पास अगर एक गाड़ी है मैं दूसरी क्यों लूँगा, अगर मेरा गुजारा हो रहा है। तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने रुख किया स्टॉक मार्केट का। जब लोग स्टॉक मार्केट जाते रहे, उन्होंने उधर मजीद इन्वेस्टमेंट्स की, मज़ीद इन्वेंशंस हुई और कह लें कि कंज्यूमरिज्म पीक पर आ गया कि इन्वेंशंस हो रही थी, लोग खरीद रहे थे, चीज़ें बन रही थी, लोग खरीद रहे थे, स्टॉक मार्केट उठ कर चली गई। पूरी दुनिया जो है वो america की economy से इंटीग्रेटेड थी, ये आपको मैंने अभी बताया। तो इसके चलते हुआ ये 1929 के अंदर, जिसे ब्लैक थर्सडे भी कहा जाता है, हुआ ये कि तब तक लोग सब चीज़ें खरीद चुके थे, न्यू इन्वेंशंस नहीं हो रही थी लेकिन न्यू प्रोडक्शन हो रही थी। प्रोडक्शन तो हो रही थी लेकिन कंज्यूमर्स नहीं थे। जाहिर बात है मैं एक चीज़ बार बार तो नहीं लूंगा ना, मैं इन्वेस्ट करूंगा। तो लोग इन्वेस्ट पर इन्वेस्ट किए जा रहे थे लेकिन प्रोडक्शन नहीं हो रही थी क्योंकि लोग खरीद नहीं रहे थे। जिसके चलते ये हुआ कि लोगों ने अपने जो स्टॉक्स थे वो बेचना शुरू कर दिए इस डर में कि मार्केट क्रैश ना कर जाए। और दोस्तों ये एक असूल है मार्केट का कि जैसे एक फियर, एक पैनिक क्रिएट होता है, फौरन लोग अपने शेयर्स बेचने आते हैं, जिसके चलते वॉल स्ट्रीट में एक बहुत ही भयानक, बहुत ही खतरनाक किस्म का crisis देखा गया। जैसे ही वॉल स्ट्रीट क्रैश की तो उससे मुंसलिक जितनी भी इकोनॉमीज थी, बेशक वो यूरोपियन हो, बेशक वो एशियन इकोनॉमीज हो, तमाम गिर गए। तो एक मुल्क की economy की वजह से पूरी दुनिया के अंदर एक सीवियर किस्म का Great Depression देखा गया। दूसरी एग्जांपल मैं आपको दूंगा 1973 Middle East crisis या oil crisis भी जिन्हें कहा जाता है। तो योम किपुर war, जो कि थर्ड war थी अरब इसराइल, अरब स्टेट्स और इसराइल के दरमियान, उसके चलते जितने भी ओपेक मेंबर्स थे जो कि मेनली अरब कंट्रीज थे, इन्होंने एक oil embargo लगा दिया, जिसके चलते इन्होंने ये कहा कि जब तक हमारी डिमांड्स इसराइल और पैलेस्टाइन से रिलेटेड पूरी नहीं की जाएंगी तब तक oil embargo नहीं हटाया जाएगा। अब जिस तरह आज अगर चाइना के ऊपर oil embargo लगा दिया जाए तो पूरा चाइना तबाह हो जाएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपोर्ट oil को चाइना करता है, सबसे ज्यादा यूज oil को चाइना करता है। सिमिलरली 1973 के अंदर यूएस वाज that country जो oil सबसे ज्यादा चाहता था, सबसे ज्यादा इंपोर्ट करता था, सबसे ज्यादा यूज करता था। तो चंद अरब ममालिक की इस embargo की वजह से पूरी दुनिया की economy दोबारा शैम्बल्स में आ गई, क्योंकि america में प्रोडक्शन रुक गई, चीजें रुक गई, ट्रेड को इसने डायरेक्टली टारगेट किया था। One political action of a war caused an economic havoc on the whole world. अब तीसरी एग्जांपल मैं आपको दूंगा, रिसेंट एग्जांपल है 2008 की, जिसे कहा जाता है अमेरिकन हाउसिंग बबल या 2008 financial recession. हुआ ये, इसका जो मॉडल है ये मुझे बड़ा पसंद है और बहुत ही मज़ेदार है समझने के लिए। सो, इसमें देखा यह गया कि there were several parties, banks, housing investors, consumers या हम लोग कह लें कस्टमर्स। अब जो हाउसिंग इंडस्ट्री थी उसने बेशुमार घर बनाए और वो घर बेचना चाहता था। अब एक आम इंसान जो घर नहीं खरीद सकता था वो रुख करता था बैंक का, बैंक से लोन लेता था, बैंक उन्हें लोन सैंक्शन करता था और उसके बाद वो घर खरीद लेते थे। इस तरह चलता रहा। लोग बैंक्स पर के पास आ रहे थे, बैंक्स के पास भी लोन्स और उनकी इंटरेस्ट पेमेंट्स की वजह से प्रॉफिट हो रहा था। उसके बाद घर खरीदे जा रहे थे। तो जो हाउसिंग इंडस्ट्रीज के मालिकान थे उनके पास भी पैसे अच्छे आ रहे थे। जो भी प्रॉफिट्स बचते थे इसको वो लोग लगा देते थे अपनी स्टॉक मार्केट के अंदर, जिसकी वजह से दोबारा से वॉल स्ट्रीट एक बहुत ही अच्छी बून के अंदर चल रहा था। लेकिन चलते चलते ये हुआ 2002 में ये मामला शुरू हुआ ऑलमोस्ट।
काफ़ी लेट 2005, 6, 7 तक आकर इस तरह हुआ कि बैंक्स जो थे वो इतनी हेस्टली, इतनी जल्दी लोन सैंक्शन कर रहे थे कि वो प्रॉपरली ये देखना ही भूल गए कि जो लोन हमसे लेने आया वो ये सलाहियत भी रखता है कि वो लोन वापसी करें या ना कर सकें। जिसके चलते हुए ये हुआ कि कई लोग ऐसे थे जो अफोर्ड ही नहीं कर सकते थे लोन रीपे करना, वो अपने लोन्स पर डिफ़ॉल्ट करने लग गए। जब वो अपने लोन्स पर डिफ़ॉल्ट करते थे तो बैंक आपका आकर घर छीने, उससे बेहतर था कि वो अपना घर सस्ते दामों में बेच दें और दोबारा बैंक को उनकी रिमेनिंग पेमेंट दे दें। इसके चलते ये हुआ कि लोगों ने जो कि डिफ़ॉल्ट कर रहे थे अपने लोन्स के ऊपर अपने घर बेचना शुरू कर दिए। अब एक प्रॉपर्टी की वैल्यू 20 लाख है, आप अपने प्रॉफिट की वजह से जो कि रियल्टर्स या हम लोग कह लें कि रियल स्टेट के जो लोग होते हैं वो उसे बढ़ा बढ़ा देते हैं, तो 20 लाख की चीज़ जो वो मैक्सिमम 1 करोड़ तक आप उसे लेकर चले गए हैं। 1 करोड़ उसकी शैम वैल्यू है, उसकी एक्चुअल वैल्यू नहीं है। अब मैं अगर लोन पर डिफ़ॉल्ट करूं तो मैं तो वो 70 लाख की भी बेचूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मुझे मेरी तमाम चीज़ों को सीज किया जाए या मेरे ऊपर मतलब कोई भी इस तरीके का एक्शन लिया जाए, तो मैं तो वो 70 लाख की भी बेचूंगा। जब मेरी 1 करोड़ की चीज़ 70 लाख की बिकेगी तो पूरी मार्केट के अंदर खबर फैल जाएगी और तमाम लोग उस चीज़ को इस डर से कि मेरी चीज़ मजीद सस्ती ना बिके वो जल्दी जल्दी बेचना शुरू करेंगे। यही हुआ दोस्तों, 2008 के अंदर एक बड़ा financial crisis देखा गया इस हाउसिंग crisis की वजह से कि लोगों ने अपने घरों के ऊपर वो डिफॉल्ट होते थे, वो घर बेचते थे। अब जो नया इंसान है वो ये देखता था कि यार अगर हम लोग घर खरीदते हैं बैंक के लोन्स के ऊपर, उससे ज़्यादा हम लोगों को मुनाफा मिल रहा है कि हम लोग घर खरीदने इस तरह डिफॉल्टर से। और लोग खुद यही देखने लग गए कि यार हम लोग बैंक को रीपे करें किस्तें, उससे बेहतर है, क्योंकि अब हमने तो 1 करोड़ का लोन लिया था, घर इस वक्त 50 लाख का जा रहा है, हम 1 करोड़ किस्तें क्यों भरें बैंक को। लोग जान जान कर डिफॉल्ट भी करने लग गए, जिसकी वजह से बैंकिंग इंडस्ट्री पूरी america की, जेपी मॉर्गन बैंक उसमें प्राइमरीली नंबर 1 के ऊपर आता था, बुरे तरीके से क्रैश कर गया। वो क्रैश कर गए, रियल्टर्स क्रैश कर गए। नुकसान इनके क्रैश करने का नहीं था, इनकी वजह से डायरेक्टली वॉल स्ट्रीट crisis देखा गया, बहुत सीवियर किस्म का, जिसने पूरी दुनिया में recession लाया। और इसके दो एग्जांपल्स मजीद दिए हैं जो इसी एक इस इकोनॉमिक इवेंट के हैं, वो ये कि पाकिस्तान की economy, america जो है वो टॉप एक्सपोर्टिंग हब है पाकिस्तान का। पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा जो है वो एक्सपोर्ट करती है अपनी तमाम मर्चेंडाइजेज या अपनी जर्सीज, अपनी शर्ट्स america को। इस 2008 के एक recession के चलते डायरेक्टली इंपैक्ट हुआ था पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान का जो एक मतलब टॉप एक्सपोर्टर था उसने पाकिस्तान से चीज़ें ही नहीं ली। क्यों? क्योंकि उनकी अपनी इकोनॉमिक crisis के अंदर थी। और दूसरा इसका एक पॉलिटिकल इवेंट भी था। पॉलिटिकल इवेंट इस इकोनॉमिक crisis से ये था कि जैसे ही एक crisis देखा गया america के अंदर, पूरी यूरोपियन economy बड़ी शैम्बल्स के अंदर आ गई, जिसके चलते उन्होंने oil लेना बंद कर दिया क्योंकि प्रोडक्शन नहीं हो रही थी। जब oil लेना बंद कर दिया तो जितने भी मिडल ईस्टर्न डिक्टेटरशिप्स थी जो कि oil एक्सपोर्ट करती थी सबसे ज़्यादा, उधर की आवाम के अंदर यह आया कि जी हम लोगों को oil इसलिए नहीं बिक रहा क्योंकि हमारे जो हुक्मरान हैं वो डिक्टेटर्स हैं और वो अपनी पसंद या अपने जिसे कहते हैं कि तानाशाह बने हुए हैं, डेमोक्रेसी यहाँ पर नहीं है। तो उधर एक पॉलिटिकल रिवोल्ट देखा गया जो कि तुनिसिया से स्टार्ट हुआ था और बाद में वो अरब स्प्रिंग के अंदर कन्वर्ट कर गया। तो इन तीन एग्जाम्पल से हम लोग ये देख सकते हैं कि जो globalized economy है उसके नुकसानात उसके फ़वाइद या उसके फ़ायदों से बेहद ज़्यादा हैं।